नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, सिर्फ सात दिनों में बालों को जड़ से काला करने का प्रमाणित घरेलू उपाय ज़रूर अपनाएँ, आपको अवश्य लाभ होगा। हर किसी को काले बाल ही अच्छे लगते हैं, लेकिन जब यह बिना बुढ़ापे के ही सफ़ेद होने लगें तो दिल घबरा सा जाता है। पर आपको जानना होगा कि बाल सफ़ेद क्यों हो जाते हैं, वो भी तब जब हमारी खेलने खाने की उम्र होती है। जब बालों में मेलेनिन पिगमेंटेशन की कमी हो जाती है तब बाल अपना काला रंग खो देते हैं और सफ़ेद हो जाते हैं। कम उम्र में बाल सफ़ेद होना युवाओं में एक आम समस्या है। असमय बालों के सफ़ेद होने के कई कारण हो सकते हैं, जिनमें से अनियमित दिनचर्या, खाने में पोषक तत्वों की कमी, कमजोरी और आनुवांशिक कारण प्रमुख हैं। ऐसे में बालों को फिर से काला बनाने के लिए एक बढ़िया डाइट प्लान और प्राकृतिक नुस्खों से बेहतर कोई उपाय नहीं हो सकता है। तो चलिए आज जानते हैं ऐसे ही कुछ एक आसान प्रमाणित घरेलू नुस्खों के बारे में, जिन्हें अपनाकर सफ़ेद बालों को फिर से काला बनाया जा सकता है। बालों को काला करने के पाँच घरेलू उपाय आज हम आप सभी को बता रहे हैं, जिसके सहारे आप अपने बालों को काला बना सकते हैं और उनकी रक्षा कर सकते हैं। चाय और कड़ी पत्ता, चाय पैन में पानी डालें, उसमें दो चम्मच चाय की पत्ती डालकर खौलाएँ और जब यह पानी ठंडा हो जाए तो इसे छान कर बालों में लगाएँ। इसे लगाने के बाद बालों में शैम्पू न लगाएँ, वरना असर खत्म हो जाएगा। कड़ी पत्ते को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। इसे आप चटनी के रूप में खा सकते हैं। इसको खाने से बालों का सफ़ेद होना रुक जाएगा। नारियल तेल, आंवला और कड़ी पत्ता। नारियल तेल को कड़ी पत्ता और आंवला के साथ गर्म करें। इस तेल को लगातार लगाने से बाल मजबूत होंगे और उसका पुराना रंग वापस आ जाएगा। आंवले का रस बालों को सफ़ेद होने से रोकने के लिए कारगर उपाय है। बालों और सिर की त्वचा पर आंवले का रस लगाना चाहिए, वो भी आपको फिंगर्स से डैप करके लगाना चाहिए। इससे बाल ज़्यादा उगते हैं और वह शाइनी और कोमल भी होते हैं। आंवला हो या उसका पाउडर, दोनों ही बालों को काला करने में बेहद कारगर होते हैं। आलू का अद्भुत उपाय, सबसे पहले आप छः आलू लें, इन्हें अच्छी तरह से धो लें और छील लें, साथ ही छिलका अलग रख दें। आप पूरा आलू छिलका युक्त भी ले सकते हैं। ऐसी स्थिति में आप ऐसी स्थिति में आप केवल दो से तीन आलू लें, एक बर्तन में एक लीटर पानी ले लें। पानी को उबालने के लिए रख देना है आपको। इसमें आलू या आलू का छिलका डालें और 30 मिनट तक उबलने दें। इसके बाद जब पानी उबल जाए तो इसे 15 मिनट तक ठंडा होने के लिए छोड़ दें। किसी जालीदार कपड़े या छलनी से इस मिश्रण को छान लें और इसे एक साफ प्याले में ले लें। आलू के छिलके को फेंक दें और इस मिश्रण को कुछ एक घंटों के लिए हाइबरनेट होने के लिए छोड़ दें। अगर ये मिश्रण अधिक गाढ़ा हो जाए तो इसमें थोड़ा पानी मिला लें या इसकी पोषकता बढ़ाने के लिए आप इसमें अपनी पसंद का आवश्यक तेल भी मिला सकते हैं। अपने बालों को पहले क्लींजर से अच्छी तरह से साफ कर लें। थोड़ी रुई लेकर उसको मिश्रण में भिगोएं और आराम से पूरे सिर में लगाएं। ध्यान रहे इस मिश्रण से ध्यान रहे इस मिश्रण से पूरी खोपड़ी एवं बाल भीगने चाहिए। इस बात का आपको खासा ख्याल रखना है। अपने बालों का पाँच मिनट तक आपको मसाज करना है और तीस मिनट तक ऐसे ही छोड़ देना है। इसके बाद बाद में इसे ठंडे पानी से धो लेना है। इसके बाद ध्यान रखें, जब बाल पूर्ण रूप से सूख जाएं तभी उनको कंघी करें। यह प्रयोग सप्ताह में कम से कम दो बार करें। इसका परिणाम आपको एक महीने में महसूस होने लगेगा। बड़े काम की छोटी सी मिर्च यानी कि काली मिर्च खाने का स्वाद तो बढ़ाती ही है, साथ ही इससे सफ़ेद होते बाल भी काले होने लगते हैं। इसके लिए काली मिर्च के दानों को पानी में उबालकर उस पानी को बाल धोने के बाद सिर में डालें। एलोवेरा में है गजब का जादू। बालों में एलोवेरा जेल लगाने से भी बालों का झड़ना और सफ़ेद होना बंद हो जाता है। इसके लिए आप एलोवेरा के जेल में नींबू का रस बनाकर पेस्ट बना लें और इस पेस्ट को बालों में लगाएं, आपके बाल शाइनिंग और मजबूत हो जाएंगे। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए दोस्तों। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।